C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो।
सबक सोलह, सफ़ा नंबर सत्तानवे, मकड़ी।
मकड़ी ने क्या जाला ताना, कैसा अच्छा ताना बाना। आखिर उसने क्यों कर जाना, उससे मिलेगा मुझको खाना। जिसने मकड़ी पैदा की है, उसने इतनी अक्ल भी दी है। रोजी का क्यों तुझको गम है, मकड़ी से क्या तू भी कम है। जब तक तेरे दम में दम है, हाथ में कागज और कलम है। सीख ले बाबा इल्म हुनर तू, मेहनत कर तू, मेहनत कर तू। इस्माइल मेरठी। नोट, इस सफ़े पर एक बच्चा और जाला बनाती मकड़ी को दिखाया गया है।
सफ़ा नंबर अट्ठानवे। मश्क, पढ़िए और समझिए।
मकड़ी,
एक किस्म का कीड़ा जो जाला बुनता है।
जाला,
बारीक तार जो मकड़ी बनाती है।
रोजी,
रिस्क रोज़ाना की खुराक।
दम,
ज़िंदगी।
हुनर।
काम। सोचिए और बताइए।
एक, मकड़ी का जाला कैसा है?
दो, जाला बनाने की अक्ल कहाँ से मिली?
तीन, मकड़ी से कौन कम नहीं है?
चार, आखिरी दो मिसरों में क्या बात कही गई है?
असातिज़ा के लिए हिदायत। नज़्म को मुनासिब लबो लहजे के साथ पहले खुद पढ़ें, उसके बाद नज़्म की तस्वीरों की जानिब बच्चों को रागिब कराया जाए। ताना बाना वगैरह लफ्ज़ों से तुकबंदी करते हुए नई नज़्म तख्लीक करवाएँ।
सफ़ा नंबर निन्यानवे। मुनासिब लफ्ज से मिसरे मुकम्मल कीजिए।
एक, मकड़ी ने क्या खाली जगह ताना।
दो, जिसने मकड़ी खाली जगह की है।
तीन, खाली जगह से क्या तू भी कम है।
चार, जब तक तेरे दम में दम खाली जगह।
पाँच, सीख ले बाबा इल्मो खाली जगह तू।
मिसाल के मुताबिक नज्म से हम आवाज़ अल्फाज तलाश करके लिखिए।
ताना बाना, कलम खाली जगह, कर खाली जगह, खाना खाली जगह।
सफ़ा नंबर सौ। नीचे दी गई तस्वीरों में से जो सबसे अलग है, उसका नाम लिखिए। यहाँ नीचे चार तस्वीर दी गई हैं। पहली तस्वीर एक किताब की है, दूसरी तस्वीर केले की, तीसरी तस्वीर कलम की है और चौथी तस्वीर एक सादे कागज़ की है। मकड़ी और जाले की तस्वीर बनाकर रंग भरिए। खाली जगह।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो, वाचन स्वर शिमाइला परवेज और परवेज गौहर। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.